Hello friends, welcome back to my channel Topper Study. तो आज के हमारे सेशन होने चला है first in India के रिलेटेड टॉप एमसीक्यू, जो टॉपिक वाइज यहाँ पे static gk 2024 के टॉपिक के कर रहे हैं, क्योंकि अपकमिंग एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा ये सेशन से क्वेश्चन, ठीक है। तो first in india से क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, तो देखते हैं आज के सेशन में इंपॉर्टेंट जो static gk क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है उसके रिगार्डिंग जो क्वेश्चन है, तो जो एग्जाम में बार बार पूछे गए इस क्वेश्चन, तो उस क्वेश्चन को ही डिस्कस करने चले। तो चलिए देख लेते हैं first in india से कौन से कौन से क्वेश्चन एग्जाम में ज्यादा पूछे गए, वो क्वेश्चन आज के सेशन में करने वाले हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो क्वेश्चन नंबर वन क्या है, वो among the following was the first ever Indian to receive the Bharat Ratna award. किसको मिला है पहली बार के लिए? तो ये हो जाएगा सी वी रमन को। उनके साथ आर और भी दो पर्सनैलिटीज को मिला है, तो वो कौन होगा? नाउ भारत रत्न जो मिला है, जो इंट्रोड्यूस हुआ है वो कब हुआ है? सेकेंड ऑफ जनवरी 1954 में हुआ है। ये 1954 ईयर को याद रखना, क्योंकि इस साल को एग्जाम में पूछा जाता है कौन सी ईयर में भारत रत्न पहली बार दिया गया था। नाउ जो तीनों पर्सनैलिटीज को दिया गया वो कौन कौन है? तो C Rajagopalachari, S Radhakrishnan and C V Raman, तीनों पर्सनालिटीज को यहाँ पे मिले हैं पहली बार जो Bharat Ratna. Next question, question number two क्या बोला गया? What was the name of the first artificial satellite launched by India in 1975? तो कौन सा सैटेलाइट होगा जो पहली बार इंडिया ने लॉन्च किया, फर्स्ट आर्टिफिशियल सैटेलाइट है, ठीक है, जो कब किया गया 1975 में, उसका नाम क्या है? आर्यभट्ट। ओके, एग्जाम में बहुत पूछा गया क्वेश्चन। चलिए next question, question number three, among the following was the first finance minister of independent India. Finance minister कौन है इंडिपेंडेंट इंडिया के पहले कौन थे? तो हो जाएगा आर के शनमुगम चेट्टी हो जाएगा यहाँ पे पहले फाइनेंस मिनिस्टर इंडिपेंडेंट इंडिया के। Question number 4, which was the first language conferred with the status of classical language in India? Very very important, very very important, बहुत बहुत एग्जाम में पूछे गए। सीजीएल बोलो, सीएचएसएल बोलो, एमटीएस बोलो, डब्ल्यूबीसीएस के रिगार्डिंग जो पीएससी लेवल का एग्जाम हो, सभी में ये क्वेश्चन पूछा गया है इस रिगार्डिंग। तो क्या होगा यह कि कौन सा फर्स्ट लैंग्वेज है यहाँ पे, तो हो जाएगा तमिल को फर्स्ट जो क्लासिकल लैंग्वेज का कन्फर्ट दिया, स्टेटस दिया गया था। नाउ हमारे यहाँ पे टोटल सिक्स क्लासिकल लैंग्वेज है, जिसमें से पहला जो है तमिल को दिया गया 2004 में, संस्कृत को 2005 में, कन्नाडा को 2008 में, तेलुगु को 2008 में, मलयालम को 2013 में एंड उड़िया को 2014 में। ये साल जो दिया गया है, ठीक है, हर एक सिक्स जो क्लासिकल लैंग्वेज का सब भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सभी पूछा जाता है, स्पेशली ओडिया पूछा जाता है, तमिल पूछा जाता है, ओके, एंड पूछा जाता है तेलुगु, ओके, मलयालम भी कभी-कभी पूछा जाता है।
चलिए next question, question number five, who was the first recipient of the Jnanpith award? Jnanpith award क्या है? ये लिटरेचर में दिया जाता है। लिटरेचर का सबसे हाईएस्ट अवार्ड जो होता है ये होता है ज्ञानपीठ अवार्ड। तो पहला रिसिपेंट कौन थे? तो हो जाएगा जी शंकरा कुरूप। नाउ ज्ञानपीठ अवार्ड जो स्टार्टेड हुआ है ये 1965 में स्टार्ट हुआ अवार्ड देना, एंड गिवन कौन से फील्ड में? पहले ही बोला लिटरेचर में दिया जाता है, लिटरेचर का हाईएस्ट जो ऑनर होता है ये। Next question, question number six, who was the first women speaker of Lok Sabha? पहले वुमेन स्पीकर कौन बने? तो कौन होगा? तो मीरा कुमार हो जाएगा। उनका टाइम काल क्या था? उनका टाइम पीरियड था 2009 से 2013 में उनका पीरियड था। Next question, question number seven बोला गया, who among the following was appointed as the first speaker of Lok Sabha? Very very common question है। तो फर्स्ट स्पीकर हमारे कौन थे? तो हो जाएगा जेवी मावलंकर। जो पहली बार जो इलेक्शन हुआ, जो लोकसभा हुआ था 1951 से 52 में, उसी में वो इलेक्ट हुए थे, वो अपॉइंट हुए थे speaker of Lok Sabha JV Mavalankar. And हमारे जो डेप्यूटी स्पीकर कौन थे? डेप्यूटी, अच्छा पीरियड कौन से पीरियड पे? 1952 से 1956। And first deputy speaker of Lok Sabha M A Ayyangar, जिनका टाइम काल एक सेम टाइम काल था 1952 से 1956 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 क्या बोला गया? वो among the following was the first Indian governor of Reserve Bank of India. ठीक है, ये आज भी पूछा जाता है, पहले इंडियन गवर्नर कौन थे आरबीआई के? तो वो हो जाएगा C D Deshmukh. Okay, now RBI का एस्टैब्लिशमेंट तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, तो ये होगा फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935, इस ईयर को याद रखना साल को। हेडक्वार्टर कहाँ पे? मुंबई महाराष्ट्र में। एंड करंट गवर्नर अभी कौन है? शक्तिकांत दास, जो ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर है आरबीआई के। आरबीआई का फुल फॉर्म क्या है? Reserve Bank of India. Next question, question number 9, who among the following become the first Lokpal of India? पहले लोकपाल हमारे कौन थे? तो वो पहले लोकपाल थे Pinaki Chandra Ghosh. Next question, question number 10, who was the first woman to get the Bharat Ratna award? पहले वोमेन कौन बने जिनको भारत रत्न मिला था? तो वो हो जाएगा इंदिरा गांधी को मिला था। इंदिरा गांधी को कब भारत रत्न मिला था? इन द ईयर ऑफ 1972 में उनको भारत रत्न मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 क्या बोला गया? Among the following was the first Indian to win the Miss World in 1966। तो कौन से पहले इंडियन बने जो मिस वर्ल्ड? तो हो जाएगा रीता फरिया बने। कौन से ईयर में? 1966 में।
क्वेश्चन नंबर 12 क्या बोला गया, who was the first education minister of independent India? पहले एजुकेशन मिनिस्टर इंडिपेंडेंट इंडिया के कौन थे? वो सबको पता है, हो जाएगा अबुल कलाम आजाद थे। Okay, now the education minister of India now कौन है? तो हो जाएगा धर्मेंद्र प्रधान, जो यूनियन मिनिस्टर है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, who was the which was the first regional rural bank, मतलब आरआरबी सेटअप इन इंडिया। पहला जो आरआरबी इंडिया में सेटअप हुआ था फर्स्ट रीजनल रूरल बैंक, तो वो कौन सा थे? वो था प्रथम ग्रामीण बैंक। प्रथम ग्रामीण बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे? तो वो हो जाएगा मुरादाबाद। मुरादाबाद कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। एंड इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था सेकेंड अक्टूबर 1975 में। क्वेश्चन नंबर 14 बोला गया, who was the first foreigner to receive the Bharat Ratna award? Bharat Ratna सबसे हाईएस्ट और जो सिविलियन ऑनर होता है, ठीक है, तो ये कौन फर्स्ट, किसको फर्स्ट मिला था? तो ये मिला था जो फर्स्ट फॉरेनर पूछा जाएगा तो होगा खान अब्दुल गफर खान को मिला था। उन्होंने कब रिसीव किया था इस अवार्ड को? 1987 में किया था। इस साल को याद रखना, ये साल भी एग्जाम में पूछा जाता है। Okay, next question, question number 15 होगा, who among the following was the first Indian origin recipient of the prestigious Pulitzer Prize? Okay, तो पुलित्जर प्राइज किसमें दिया जाता है? जर्नलिज्म में दिया जाता है। तो किसको पहले इंडियन जो रिसिपिएंट थे वो हो जाएगा Govind Bihari Lal. Next question, question number 16 बोला गया, who was the first chief defence chief of the defence staff of India? मतलब हमारे जो पहले सीडीएस बने वो कौन थे? वो थे जनरल बिपिन रावत, जिन्हों जिनका जिन जो जो मारा गया कैसे, जो प्लेन क्रैश से मारा गया था। ओके, नेक्स्ट अच्छा प्रेस अभी जो प्रेजेंट में है सीडीएस है, जो सेकंड सीडीएस है हमारे इंडिया के, वो कौन है? General Anil Chauhan. Next question, question number 17 क्या है? Who was the first Indian to get the Oscar award? Get an Oscar award, Oscar award मिला गया किसको? ये किसमें दिया जाता है? फिल्म में दिया जाता है, तो ये हो जाएगा वानु अथैया को मिला था। उनको क्यों मिला था? She was a costumer designer, costume designer in more than 100 movies and she won the Oscar award in 1983 movie in Gandhi. कौन से मूवी के लिए? गांधी मूवी के लिए मिला था उनको। और कौन से ईयर में? 1983 में मिला था। ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ईयर भी पूछा जा सकता है, नेम भी पूछा जा सकता, जा सकता है कौन से फिल्म का, क्योंकि अभी क्वेश्चन बहुत ट्रिकी हो रहा है। ओके, तो सबको याद रखना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 बोला गया, who was the first Indian to win a Nobel Prize? तो पहले इंडियन कौन बने इनको नोबेल प्राइज मिला था? तो सबको पता होगा रविंद्रनाथ टैगोर जी को मिला था। कौन से फील्ड में उनको मिला था? लिटरेचर में मिला था। कौन से ईयर में मिला था? 1913 में मिला था। किसके वजह से मिला था? कौन से बुक के लिए? गीतांजलि बुक के लिए उनको मिला था।
Next question 19 number, which state become, become the first fully organic state in India in nineteen, in two thou-, uh, 2016? तो 2016 में जो पहले ऑर्गेनिक स्टेट बने इंडिया के वो कौन सा स्टेट है? तो हो जाएगा Sikkim. Next question, question number 20. The first train inaugurated in nine-, 1853 that was been between the two station. Which two station? कौन से दो स्टेशन के अंदर पहला जो ट्रेन जो इनॉग्रेट हुआ था 1853 में वो कौन सा होगा? मुंबई एंड थाने जो दो स्टेशन के अंदर। ओके, तो ये किसने स्टार्ट किया था, इसको कौन, कौन इनॉग्रेट किया था? ये किया था लॉर्ड डालहौसी ने किया था। एंड इसको जो डिस्टेंस है, इसका डिस्टेंस है दोनों स्टेशन के अंदर वो होगा 34 किलोमीटर। बहुत एग्जाम में पूछा जाता है ये क्वेश्चन भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 बोला गया, who was the first posthumous recipient of Bharat Ratna? तो पहले पोस्टह्यूमस रिसिपिएंट कौन थे भारत रत्न के? तो हो जाएगा लाल बिहारी शास्त्री, सॉरी लाल बहादुर शास्त्री यहाँ पे हो जाएगा जो फर्स्ट पोस्टह्यूमस रिसिपिएंट थे भारत रत्न के। ओके, तो लाल बहादुर शास्त्री को जो भारत रत्न मिला था वो कब मिला था? 1966 में उनको मिला था। इस साल को याद रखना क्योंकि ये ईयर भी एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 बोला गया, which one of the following is India's first और the oldest research nuclear reactor? Very very important. तो कौन सा होगा? तो वो हो जाएगा अप्सरा, उनका नाम है Apsara. And this reactor was designed by the Bhabha Atomic Research Centre, इसको बोला जाता है बार्क, एंड इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ है 1956 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 क्या होगा? Which of the following satellites was India's first Earth imaging satellite in a geostationary orbit? तो कौन सा हो जाएगा यहाँ पे? तो यहाँ पे हो जाएगा G I sat 1। Next question, question number 24 क्या बोला गया? क्वेश्चन नंबर 24 है, who was the first chief of election commissioner of India? पहले हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? वो थे सुकुमार सेन। नाउ हमारे जो प्रेजेंट 25 जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है सीईसी, वो कौन है? राजीव कुमार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 बोला गया, who was the first chief justice of Supreme Court of India? हमारे जो पहले चीफ जस्टिस बने सुप्रीम कोर्ट के वो कौन है? तो वो हो जाएगा एच जी कनिया, हीरालाल जे कनिया, जो पहले हमारे chief justice of Supreme Court और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने। Now present में जो हमारे चीफ जस्टिस इंडिया के जो फिफ्टीथ चीफ जस्टिस है वो कौन है? तो हो जाएगा डी वाई चंद्रचूड़।
Next question 26 number, where was the first jute mill set up at the Kolkata in 1859? तो कहाँ पे हुआ था? कोलकाता में। तो कोलकाता में रिसरा पे ये पहला जो जूट मिल जो एस्टैब्लिश हुआ था और सेटअप हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 क्या है? Who was the first defence minister of independent India? Independent India के पहले डिफेंस मिनिस्टर कौन थे? पहले पहले सब कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यहाँ पे पहले डिफेंस मिनिस्टर भी इंपॉर्टेंट है, वो कौन थे? बलदेव सिंह। तो चलिए यहाँ पे जो first in india में जो static gk का क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये क्वेश्चन बार-बार एग्जाम में पूछा गया है, अगले एग्जाम में भी 24 में भी जितने सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगा, S C G L O, C H S L O, M T S O, phase 12 का एग्जाम हो, रेलवेज के जो N T P C, A L P पे एग्जाम आने वाले हो, सब स्टेट लेवल का एग्जाम हो, सभी के लिए सभी क्वेश्चन static gk का इंपॉर्टेंट है एंड इस सब्जेक्ट से, इस टॉपिक से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे आज समाप्त करते हैं। अगर सेशन को अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करना एंड कमेंट में जरूर बताना नेक्स्ट कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो लाए।